अयो, इस पेन ड्राइव के अंदर कल तक तो सारी की सारी फाइल थी, अब कहाँ गायब हो गई? लगता है सारी की सारी डिलीट हो गई। अब मैं बॉस को क्या दिखाएगा? Don't worry Anna, files delete हो गई तो रिकवर भी हो सकती है। अयो सतीश जी, सही में फाइल रिकवर हो सकती है क्या? जी बिल्कुल। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पेन ड्राइव में से, हार्ड डिस्क में से या मेमोरी कार्ड में से कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स एक्सीडेंटली डिलीट हो गई या किसी ने जानबूझकर डिलीट की है तो आप उसे रिकवर कर सकते हैं एक सॉफ्टवेयर की मदद से। इस सॉफ्टवेयर का नाम है, ये बेसिकली सॉफ्टवेयर है Tenorshare की तरफ से है, four D D I G software, data recovery software है, और जिसकी मदद से आप डेटा को आसानी से रिकवर कर सकते हैं। अगर आप जानने में इंटरेस्टेड तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम deleted file को रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो चार फाइल है ये मैं इसे डिलीट कर रहा हूँ। कीबोर्ड से मैंने डिलीट बटन दबा दिया, ये डिलीट हो गई यहाँ से, लेकिन वो टेम्पररी डिलीट हो गई। रिसाइकल बिन से हम इसे रिकवर कर सकते हैं। मैं यहाँ पे रिसाइकल बिन ओपन करता हूँ, यहाँ पे ये चारों फाइल्स आपको दिखाई दे रही है। इनके ऊपर आप राइट क्लिक करके यहाँ पे इन्हें रिस्टोर कर सकते हैं। मतलब रिसाइकल बिन से deleted file को आप आसानी से यहाँ पे रिस्टोर कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे रिस्टोर बटन पर क्लिक किया, ये चारों फाइल रिसाइकल बिन से रिस्टोर हो चुकी है और यहाँ पे दोबारा आ चुकी है डेस्कटॉप के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हो चारों इमेजेस यहाँ पे आ चुकी है। तो ये इमेजेस मैंने डिलीट की थी टेम्पररी, इसीलिए रिसाइकल बिन से ये तुरंत रिस्टोर मैं कर पाया। लेकिन अगर कोई इमेजेस, कोई पेन ड्राइव में से फाइल, कोई इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके परमानेंटली डिलीट हो गए तो उसे हम कैसे रिस्टोर करेंगे वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। सपोज एग्जांपल ले लो, यहाँ पे मैं मेरा फाइल एक्सप्लोरर ओपन कर रहा हूँ, यानी कि दिस पीसी पे डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने एक पेन ड्राइव कनेक्टेड किया है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है यूएसबी ड्राइव, इसे मैं ओपन करता हूँ और इसके अंदर की जो फाइल्स है इन्हें मैं परमानेंटली डिलीट कर रहा हूँ। अब परमानेंटली डिलीट कैसे करते हैं, कीबोर्ड पे शिफ्ट डिलीट बटन अगर आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, are you sure you want to delete this eleven items permanently? Yes I am sure, because मैं इसे रिस्टोर कर सकता हूँ। अब मैंने यहाँ से इसे डिलीट कर दी है, ये पेन ड्राइव में ये फाइल्स नहीं है और ये रिसाइकल बिन में भी फाइल नहीं आएगी क्योंकि इसे मैंने नॉर्मल डिलीट नहीं किया है, इसे परमानेंट डिलीट किया है। तो मैं यहाँ पे रिसाइकल बिन ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ये फाइल्स नहीं है। तो अब रिसाइकल बिन से रिस्टोर होना मुश्किल है। तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने ये वेब पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको एक सॉफ्टवेयर मिलेगा 4DDiG। ये है Tenorshare की तरफ से सॉफ्टवेयर, इसे आप डाउनलोड कर लो। यहाँ पे मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ और इंस्टॉल कर लेता हूँ। जैसे मैं इसे डाउनलोड और इंस्टॉल करूंगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। मैं यहाँ पे फुल स्क्रीन करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है Data Recovery. यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है रिकवर फ्रॉम क्रैश कंप्यूटर, यानी कि आपका कंप्यूटर अगर क्रैश है तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम रन नहीं हो रहा है तो बेसिकली उस पर्टिकुलर ड्राइव में से भी आप फाइल को रिस्टोर कर सकते हैं। उसके लिए ये स्टेप्स आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे रिपेयर अनओपनेबल फोटोज़ भी आप रिपेयर कर सकते हैं, रिपेयर अनप्लेबल वीडियोज़ भी। तो जो फोटोज़ आपके ओपन नहीं हो रहे, जो वीडियोज़ आपके प्ले नहीं हो रहे, तो यहाँ से आप उन्हें रिकवर कर सकते हैं। फिलहाल हम डेटा रिकवरी देख रहे हैं, तो सबसे पहले हम सिलेक्ट क्या करेंगे, हमारा एक्सटर्नल ड्राइव जो कनेक्टेड है उससे हम डेटा रिकवर करना चाहते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही है कि भाई कौन से ड्राइव में से आप डेटा रिकवर करना चाहते हैं। तो आप अपने हार्ड डिस्क में से या एसएसडी जो भी कनेक्टेड है उसमें से जो भी ड्राइव है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप पर्टिकुलर फोल्डर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट फोल्डर, उसमें से पर्टिकुलर फोल्डर में से आपको डेटा रिट्राइव करना है तो फिलहाल हम यूएसबी ड्राइव में से डेटा रिट्राइव करेंगे। तो मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद वो पूछ रहे हैं कि भाई इस पर्टिकुलर पेन ड्राइव में से आप क्या रिकवर करना चाहते हैं। आपके सामने एक पॉपअप आ रहा है, आप फोटोज़ रिकवर करना चाहते हैं, video, document, audio, others and system file. फिलहाल मैं फोटोज़ पे ही चेक रखूँगा और बाकी सारे अनचेक कर दूंगा। तो ये मैंने ऑडियो, ऑदर्स सब कुछ अनचेक कर दिया क्योंकि इसमें खाली मेरे फोटोज़ ही मुझे रिकवर करने हैं। तो मैंने फ़ोटो को यहाँ पे चेक रखा है और उसके बाद स्कैन ओनली फ़ोटो। तो उसके बाद यहाँ पे आ रही है स्क्रीन स्कैनिंग की और ये स्कैन कर रहा है वो पर्टिकुलर ड्राइव को। फिफ्टीन परसेंटेज यहाँ पे स्कैन हो गया, फास्ट स्कैन हो रहा है। तो यहाँ पे स्कैन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे 25 फाइल्स उसे मिली है। अंडरस्टूड, लेट्स फाइंड आउट कि कौन सी फाइल उसे मिली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Deleted Files नाम का एक फोल्डर आ चुका है, फाइल नेम नॉट फाउंड नाम से एक फोल्डर आ चुका है, मतलब उसने कुछ एक्स्ट्रा फाइल्स भी यहाँ पे फाइंड आउट की है। तो आप यहाँ पे एक्सपांड कर सकते हैं इसे, Deleted Files को यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारी Deleted file दिखाई देगी। अब मैं सबको सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे रिकवर बटन पे क्लिक करूँगा। जो मेरे इमेजेस थे अभी मैंने डिलीट की थी वो सारे के सारे थंबनेल्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो टोटल यहाँ पे बारह इमेजेस आपको दिखाई दे रही है जो मैंने सिलेक्ट की है और मैं इसे रिकवर करता हूँ। रिकवर करने के बाद वो पूछ रहा है कि भाई आपको रखना कहाँ पे, तो मैं इसे पेन ड्राइव में रिकवर करना चाहता हूँ या कहीं और ड्राइव पे आप रिकवर करना चाहते हैं। मैं डेस्कटॉप पे करता हूँ इसे रिकवर। यहाँ पे मैं इसे डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेता हूँ और डेस्कटॉप पे यहाँ पे एक न्यू फोल्डर तैयार कर लेता हूँ। माई I am P files नाम से एक मैंने फोल्डर यहाँ पे बना दिया है। इस फोल्डर के अंदर हमारी सारी फाइल यहाँ पे रिकवर हो जाएगी। तो रिकवर करते समय एक पॉपअप भी आ रहा है, do you want to repair corrupted files while recovering, this will take more time to recover, you can repair it after recovery, right. फिलहाल तो मैं इसे रिपेयर नहीं करूंगा, बस यहाँ पे मैं रिकवर करूंगा। रिकवर ओनली पे मैं क्लिक करूंगा क्योंकि वो टाइम लेगा, और व्यू रिकवर यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। देखते हैं हमारे इस फोल्डर में, ये देखिए डेस्कटॉप पे आई एम पी फाइल्स में एक फोल्डर बन के आ चुका है Deleted Files में। ओहो, यहाँ पे जो मैंने शिफ्ट डिलीट की थी, परमानेंट डिलीट की थी, वो सारी इमेजेस यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। टोटल बारह बैनर्स थे, बारह इमेजेस है। तो टोटल यहाँ पे ट्वेंटी फाइव फाइल्स लगभग रिकवर हो चुकी है, जिसमें और भी जिसके फाइल के नाम नहीं मिले वो भी फाइल्स आपको यहाँ पे कुछ मिल रही, जो पुरानी फाइल पेन ड्राइव के अंदर थी वो भी रिकवर उसने की है, तो उनकी मुझे ज़रूरत नहीं है, लेकिन मुझे जिसकी ज़रूरत थी वो यहाँ पे फ़िलहाल रिकवर हो चुका है। तो इस तरह से आप परमानेंटली deleted file को रिकवर कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह से आप deleted file को आसानी से रिकवर कर सकते हैं Tenorshare 4DDiG software की मदद से। तो ये एक बेस्ट सॉफ्टवेयर मुझे लगा कि रिकवरी आसानी से आप कर सकते हैं deleted file के। वो फोटोज़ हो सकते हैं, वो आपकी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट फाइल हो सकती है, वो आपकी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हो सकते हैं, आप उन्हें रिकवर आसानी से कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर ये लिंक चेकआउट करना चाहिए सॉफ्टवेयर का, मैंने लिंक दिया है जहाँ से आप इस सॉफ्टवेयर को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। सो कैसा लगा दोस्तों ये Data Recovery सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन को वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरी वेबसाइट है जहाँ पे मेरी वेबसाइट और एप्लीकेशन की लिंक आपको मिलेगी। घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज सीखने का मौका, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही आज के वीडियो में, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.